एक दिन जब पूरी तरह से अंधेरा हो चुका था, गांव में स्ट्रीट लाइट्स जलने लगे थे, उस वक्त सास बहू शारदा और anamika घर के बाहर निकल के लड़ रही थी। बाप बेटा प्रसाद और रमेश को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था, तो वो बस खड़े खड़े उन्हें देख रहे थे। वो दोनों इस तरह से लड़ रही थी कि पड़ोसी भी उन्हें ऐसे देख रहे थे कि मानो वो टीवी देख रहे हो। तभी शारदा उन्हें देखकर कहने लगी, ये सभी लोग मुझे ही देख रहे हैं, तुमने मेरी इज्जत गंवा दी। ऐसा लग रहा है कि तुम्हारे माँ बाप के दिए हुए जमीन के कागजात मैंने तुम्हें बिना बताए सुशीला को दे दिए। आपको जो समझ में आए उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं, पर पर आपके बेटे और पिताजी को बिना बताकर कागजात देकर ठीक नहीं किया। जिस जमीन पे तुम्हारा कोई हक नहीं है उस जमीन को लेकर तुम सवाल करोगी? इस घर पे तुम्हारे रहने का कोई हक नहीं है। जाओ अभी इस घर से निकल के बाहर जाके घर बसाओ। इस तरह से शारदा गुस्से से अंदर जाती है और anamika के सारे कपड़े बाहर लाके फेंक देती है। तब जाके रमेश और प्रसाद को बात समझ में आती है। वो शारदा को समझाते हैं पर वो समझती नहीं। मुझे माफ कर दीजिए माँ जी। बार बार विनती करने पे भी शारदा मानती नहीं। वो उसे गुस्से से धकेल के घर से बाहर निकाल देती है। फिर anamika अपने पति रमेश, बच्चे हरीश और भाव्या को साथ लेके नया परिवार शुरू करने के लिए चली जाती है। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। एक दिन एक बुजुर्ग महिला शारदा के घर पे आती है। शारदा उसे देखकर पहचान लेती है। अरे बूढ़ी दादी, यहाँ पर क्यों आई हो? जाओ जाओ, यहाँ पे कोई खाना नहीं मिलेगा, अभी के अभी यहाँ से जाओ। अरे बेटा, सारा गांव सोचता है कि मुझे तंत्र विद्या आती है, मुझे जादू टोना ये सब आता है, इसलिए मुझे कोई खाना नहीं देता। ये सही नहीं है। खुद से जाओगे या कुत्ता छोड़ दूं पीछे? शारदा के इस तरह से गुस्से से कहने पे वो बुजुर्ग महिला शारदा के घर से बिना कुछ कहे चुपचाप चली जाती है। वहां से वो उसके बगल में ही anamika के घर पे जाती है। anamika को उस पे बहुत दया आती है। फिर anamika एक प्लेट में चावल, सब्जी और एक ग्लास पानी लाके उस बुजुर्ग महिला को खाने देती है। वो बुजुर्ग महिला खुशी खुशी खाती है। देखो बेटा, आज रात मैं यहीं सोऊंगी। ये सुनकर anamika उन्हें ना नहीं कह पाई। वो एक खटिया लाके बुजुर्ग महिला को वहाँ पे सोने के लिए दे दी। वो बुजुर्ग महिला उस खटिया में सो जाती है। इसी तरह दिन निकल रहे थे। वो बुजुर्ग महिला anamika के परिवार के बहुत करीब हो गई। फिर anamika अपने माँ पिताजी के दिए खेत में कद्दू के बीज बोती है। बहुत अच्छा फसल होता है। ये देखकर एक दिन शाम को वो खुशी खुशी घर आती है। क्या बात है anamika, आज तुम बहुत खुश नजर आ रही हो, चेहरा चमक रहा है। कुछ भी तो नहीं जी। फिर जैसे ही शारदा को anamika की आवाज़ बगल से सुनाई देने लगती है, वो अपना टीवी ऑफ करके दीवार में कान लगा के सुनने लगती है। बताओ ना anamika, क्या हुआ है? हमने जो कद्दू लगाए थे बहुत अच्छे फसल हुए हैं। जैसे ही शारदा ने anamika की ये बात सुनी, अब उसे जलन होने लगी। वो मनी मन anamika को बहुत कोसने लगी।
अगर आप दो तीन दिन मजदूरी के काम के लिए नहीं जाते हैं तो हम सब कद्दू काट के उसे बाजार में ले जाके बेच आएंगे। आखिरकार सास बहू की खेती में तुम ही जीतने वाली हो anamika. रमेश की ऐसी बातें सुन के शारदा गुस्से से अपना चेहरा बनाकर कहने लगती है, अरे बहू, तुमने लौकी बोई, अच्छा फसल हुआ, अब तुम उन्हें बेचकर अच्छा पैसा कमाओगी हैं? अब तुम देखो, ये खुशी बस एक ही रात के लिए होगी, कल तक नहीं रहेगी। इस तरह कह के वो उस दीवार से हट के जाके सोफे पे बैठ जाती है और सोफे पे बैठ के anamika को मनी मन कोसने लगी। तब तक प्रसाद बेडरूम से आकर सोफे पे शारदा के बगल में जाके बैठते हैं।
शारदा, इस जमाने में भी दांव पेच खेलने की क्या जरूरत है बताओ।
आपको तो कभी बहू की गलती ही नहीं दिखती है, जब देखो तो आप उसका ही सपोर्ट करते रहते हो। गुस्से से वहां से चली जाती है। उस रात anamika, रमेश और बच्चे बुजुर्ग महिला को खाना खिलाते हैं और फिर सभी सोने चले जाते हैं। बीच रात में राजा नाम का एक मजदूर जो शारदा के लिए काम करता था, वो खाद डालने anamika की जमीन पे जाता है ताकि सारे कद्दू उसके मर जाए। छिड़कने के एक घंटे के बाद वो वहां से चला जाता है, जैसे उसे कुछ पता ही ना हो। अगले दिन anamika, रमेश, बच्चे और वो बुजुर्ग महिला सभी लोग एक साथ बैलगाड़ी में बैठकर कद्दू के खेत में जाते हैं। जाके देखते हैं जले हुए कद्दू पड़े हुए हैं। ये देखकर बहुत दुखी हो जाते हैं वो। सभी लोग रोने लगते हैं। उस बुजुर्ग महिला को anamika के आंखों में इस तरह से आंसू देखे नहीं जाते हैं। वहां पे शारदा और प्रसाद भी अपने जमीन देखने आए थे, पास में ही खड़े थे। वो कहने लगे कि इस बुजुर्ग महिला के लिए ही ये सब हुआ है और पत्थर से उन्हें मारने लगे। मत मारिए, anamika इस तरह से प्रार्थना करने लगी। वो बुजुर्ग महिला वहां से चली आई। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। फिर एक दिन, anamika, तुमने मुझे खाना खिलाया, तुम्हें रोते देख अच्छा नहीं लग रहा है। सभी लोग कह रहे हैं कि ये सब कुछ मेरी वजह से ही हुआ है। मैं यहाँ से चली जाऊंगी, पर तुमने मुझे अपनी माँ जैसा अच्छे से देखभाल किया, इसीलिए तुम्हें एक चीज दूंगी। ऐसा कहकर वो एक बैग anamika को देती है। anamika उस बैग को खोलकर देखती है, उसमें कद्दू के चमकते हुए बीज है। ये कोई मामूली कद्दू के बीज नहीं है, ये मायावी बीज है। जब भी बोना हो तो बस एक और दो ही बीज बोना, ढेर सारे कद्दू मिलेंगे इससे। वो देखने में बहुत ताजे ताजे होंगे, ताज़ा देखकर लोग खरीद ले जाएंगे।
जिन्होंने तुम्हारे साथ ऐसा किया है उनके मुंह काले हो जाएंगे, पर जब ये कद्दू खाएंगे तब जाके साधारण होंगे। ऐसा कहकर उस बुजुर्ग महिला ने दम तोड़ दिया। फिर anamika और रमेश ने मिलकर उसका अंतिम संस्कार किया। फिर उस बुजुर्ग महिला के कहे मुताबिक anamika एक बीज पूरब दिशा की ओर और दूसरा बीज पश्चिम दिशा की ओर जाके बो आती है। इसी तरह दिन निकल रहे थे। कद्दू के पेड़ बहुत ही तेजी से बड़े हो रहे थे। फसल बहुत अच्छे हुए और आकार में भी बहुत बड़े हुए। ये देखकर रमेश और anamika बहुत खुश थे। फिर उन्हें काट कर ठेले से बाजार ले गए बेचने के लिए। बहुत अच्छे पैसे भी मिले। तभी अचानक से एक दिन शारदा का मुंह काला पड़ जाता है। शारदा बहुत दुखी हो जाती है। सासू माँ के चेहरा काला हो जाने पे anamika को पूरी बात समझ में आ गई। वो मायावी कद्दू ले जाकर शारदा को देती है। माँ जी, आपने मेरे सारे कद्दू को बर्बाद करके बहुत अच्छा काम किया है। अब अपने चेहरे को साधारण करने के लिए ये कद्दू खा लीजिए। ऐसा कह के anamika वहां से चली जाती है। शारदा वो मायावी कद्दू पका के खाती है और वो अच्छी भी हो जाती है। उसे अपनी गलती समझ में आती है। वो बहू से जाके माफी मांग लेती है। आज की कहानी यहीं तक। नई कहानी लेकर जल्द हाजिर होंगे। नमस्कार। बगान के पीछे में एक बड़ी सी टोकरी के नीचे मुर्गियां ढकी हुई थी। एक हाथ में मुर्गी के लिए चारा और एक हाथ में पानी लेकर शारदा खड़ी थी। तभी पीछे से बहू anamika एक बड़ी सी छड़ी लेकर वहां पे आती है। बहू, इन खानों को छिड़क दो और मुर्गियों को टोकरी से बाहर निकाल दो। शारदा के कहने पर बहू anamika मुर्गियों का खाना लेकर उन्हें छिड़क देती है। तब तक शारदा भी टोकरियां हटा देती है। सारी मुर्गियां जाके खाना देख के उस पे झपट के सब खाना खाने लगते हैं। छोटे छोटे डब्बे रखे हुए थे पानी के लिए, उसमें शारदा आके थोड़ा थोड़ा पानी डाल देती है। anamika हाथ में छड़ी लेकर उन बिल्लियों पे नजर रखी हुई थी जो आकर मुर्गियों पर हमला किया करती है। बहू, कल जो तुमने पिटाई दी है ना, आज इधर एक बिल्ली भी नहीं आएगी। क्योंकि माँ जी चोट लगी थी ना, इसीलिए अब वो सही समय ढूंढेगा। इस तरह कहकर वो दीवार के चारों तरफ बिल्लियों को ढूंढने लगी। कुछ ही पलों में जो खाना दिया गया था वो सब मुर्गियां खा लेती है। जो पानी दिया गया था वो भी पी लेते हैं। फिर सास बहू सारी मुर्गियों को टोकरी के नीचे रख के वहीं पे एक लकड़ी के बेंच के ऊपर बैठ जाती है। माँ जी, जो चिकन शॉप के बारे में कहा था उस बारे में कुछ सोचा? घर पे रहकर अच्छे से मुर्गियां बेचो ना, चिकन शॉप की क्या जरूरत है। दोनों हाथ से बेचेंगे, दोनों हाथ से कमाएंगे। मैं आपको तरह तरह के जेवर खरीद देना चाहती हूँ माँ जी। उसकी बातें सुन के शारदा बहुत खुश हो गई। उसे लगा वो सच कह रही है, पर उसे ये समझ में नहीं आया था कि बहू उसे अपने जाल में फंसा रही है, शारदा के ऊपर चालाकी दिखा रही है। अगर ऐसी बात है तो बहू कहाँ चिकन शॉप खोलना चाहती हो?
हम एक दिन दोनों जाकर अच्छे से देख कर आएंगे। ये भी देखना होगा कि आसपास और कोई दुकान ना हो, तब समझ में आएगा कि कहाँ पे दुकान लगाना हमारे लिए सही होगा। उसकी बातें सुन के शारदा को भी लगा कि बहू जैसा कह रही है बिल्कुल सही कह रही है। ठीक है बहू, फिर कब जाना है बताओ? अभी घर पे कोई काम नहीं है, चलिए अभी चलते हैं माँ जी। इस परिकल्पना के बाद anamika और शारदा दरवाजे पे ताला लगाती है और दोनों निकल जाती है। चलते चलते वो बस स्टैंड तक पहुंच जाती है। वहाँ बस स्टैंड में वो चारों तरफ घूम के देखती है। वहाँ पे हर तरह की दुकानें थी। सास बहू जाके एक आइसक्रीम दुकान के पास रुकती है। फिर उस दुकान के अंदर जाके सास बहू एक एक आइसक्रीम लेके वहीं पे बात करने लगती है। बहू, यहाँ पे तो बहुत मुर्गियों की दुकान है, अगर यहाँ पे हम दुकान लगाए तो क्या वो चलेगा? निवेश का पैसा भी वापस आएगा क्या? हाँ सासू माँ, इतना मत सोचिए अभी। हमें कुछ ऐसा करना होगा ताकि सभी लोग हमारे दुकान खुद ब खुद आए, तभी तो जाके माँ जी हमारा सोना खरीदने का सपना पूरा हो पाएगा। वही तो बहू, मैं उस सोने के बारे में ही सोच रही हूँ। ठीक है, जैसा तुम कहोगी वैसा ही होगा, तुम जो कहोगी मैं वैसा ही करूँगी। इस तरह सास बहू चर्चा करती है, फिर आइसक्रीम खा के दोनों घर लौट जाती है। शारदा घर का काम करने लगती है और बहू खाना पकाने लगती है। इस तरह सास बहू एक दूसरे का हाथ बटाया करती थी और मिल के काम काज करती थी। फिर एक दिन सास बहू बाप बेटा एक साथ एक जगह बैठते हैं और बातचीत करने लगते हैं।
बताओ बहू, व्यापार का क्या चर्चा करना था?
हाँ anamika, कई दिनों से तुम कुछ कहना चाह रही थी, क्या बात है? डरो नहीं बहू, बाप बेटा दोनों पूछ रहे हैं, बताओ ना। चिकन ए टी एम माँ जी। चिकन ए टी एम ये क्या है? हाँ माँ जी, ए टी एम पता है ना क्या है? जब भी हमें पैसे निकालने होते हैं हम कार्ड डालते हैं और पैसे निकल आते हैं। हाँ माँ जी, जैसे ही हम कार्ड डाल के पैसे लिखते हैं वैसे उतने पैसे निकल आते हैं।
हाँ बहू, पर ये चिकन ए टी एम क्या है?
चिकन ए टी एम का मतलब ये है, जब जिसे जितना चिकन चाहिए उतना चिकन लिखकर पैसे डालेगा और पैसे डालते ही उसे उतना चिकन बाहर मिल जाएगा। अरे वाह रे वाह anamika, ये तो बहुत अच्छा है। पर जब वहाँ पे इतने सारे चिकन की दुकान है, लोग हमारे यहाँ पे क्यों चिकन लेने आएंगे? ऐसा खास क्या है हमारे में जो हमारे पास लोग आए? अच्छा सवाल किया आपने। आज के डेट में कौन बैंक जाता है बताइए? जिसे भी पैसों की जरूरत होती है वो पास के ही ए टी एम में पैसे लेने के लिए जाते हैं कि नहीं? जब वो कह रही थी, शारदा बड़े ध्यान से उसकी बातें सुन रही थी। ये चिकन ए टी एम मशीन भी बिल्कुल उसी तरह का होगा। चिकन लेने के लिए उन्हें अपनी गाड़ी से दूर नहीं जाना होगा, ना ही उन्हें लंबी लाइन में लगना होगा, ताकि उनके लिए आसानी हो। इसीलिए हर दो दो गली के बाद ही चिकन ए टी एम मशीन हम लगवा देंगे।
फिर तो उन्हें चिकन लेने के लिए कहीं दूर दुकान पे नहीं जाना पड़ेगा, घर के पास के ए टी एम मशीन से ले सकते हैं। अच्छी बात है बहू, तुमने चिकन ए टी एम मशीन की अच्छी खोज की है। अगर आप सभी की मंजूरी हो तो मैं जल्द से जल्द शुरू करना चाहती हूँ।
फिर देर ना करके तुम काम में लग जाओ बहू, तुम्हारी सास मुर्गियों को देख लेगी। चिकन ए टी एम मशीन के लिए जो खर्च होगा मैं और बेटा संभाल लेंगे, पर जैसा तुमने कहा तुम्हें चिकन ए टी एम मशीन बनाना पड़ेगा।
प्रसाद, शारदा, रमेश के मंजूरी पर anamika जल्द से जल्द एक अच्छा दिन देखकर चिकन ए टी एम मशीन बनाने के काम में लग जाती है। दिन रात मेहनत करके वो ए टी एम मशीन को तैयार कर लेती है। उस ए टी एम मशीन को देखकर सभी को बहुत पसंद भी आता है। सभी ने anamika की बहुत प्रशंसा की। फिर देर ना करते हुए जहाँ लोगों की भीड़ होती है वहाँ वो शुरुआत कर देते हैं। फिर सभी को समझाते हुए anamika कहने लगती है, आप सभी को नमस्कार। अब चिकन के दुकानों के सामने लाइन में खड़े होने की कोई झंझट नहीं है। हमने आपके लिए बनाया है चिकन ए टी एम मशीन। anamika के ऐसे कहते ही वहाँ पे लोगों की भीड़ जम जाती है। वहाँ पे आए सभी लोग बड़े आश्चर्य होके उस ए टी एम मशीन को देखने लगे। जितना हमें चिकन चाहिए पहले वहाँ का बटन दबाना है, फिर ये पैसे मांगेगा। जैसे पैसे देंगे वैसे ही आपका चिकन आपको मिल जाएगा। इसके बाद anamika ने सासू माँ से बोहनी करवाई। शारदा इस बात से बहुत खुश हुई। फिर सास बहू वहीं पे चिकन ए टी एम मशीन रख के वहां से चली जाती है। फिर जैसे ही सास बहू को संदेश मिला कि चिकन खत्म हो गया है, सास बहू चिकन तैयार करती है। फिर एक डब्बे में रखकर चिकन मशीन को खोलती है और उसके अंदर उसे रख देती है। ऐसे ही दिन गुजर रहे थे। बहू के बनाए चिकन ए टी एम मशीन से उन्हें बहुत मुनाफा होने लगा और वो इस बात से बहुत खुश हुए। फिर जैसा anamika ने वादा किया था अपनी सासू माँ से, पैसे कमा के वो सासू माँ के लिए गहने ले आती है। उन गहनों को सासू माँ को दिखाती है, जिससे शारदा बहुत खुश हो जाती है। आज की कहानी यहीं तक। नई कहानी लेकर जल्द हाजिर होंगे। नमस्कार।